नमस्कार, Laxmi Khana khajana में आपका स्वागत है। ये देखिए फ्रेंड्स, व्रत का खाना एकदम कम तेल में कम घी में बनके रेडी हुआ है। साथ में हमने sabudana kheer भी बनाई है और व्रत की चटनी भी बनाई है। तो फ्रेंड्स चलिए ये हमारा sabudana का नाश्ता बनाना शुरू करते हैं। लग रहा है ना एकदम टेस्टी सा। हेलो फ्रेंड्स, Laxmi Khana khajana में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, व्रत में हम रोज सोचते हैं क्या बनाएं क्या बनाएं, तो आज हम आपके लिए लेके आए हैं sabudana की एकदम इतनी अच्छी रेसिपी जो कि कम तेल या घी में बनके रेडी होगी और खाने में भी एकदम टेस्टी और एकदम नई डिश है। फ्रेंड्स, हम लेंगे 2 कप sabudana. sabudana को हमने अच्छी तरह से पौंछ लिया है। ये लिया हमने 2 कप sabudana और इन्हें हल्का सा रोस्ट करेंगे। ये हमने एक पैन और गैस को ऑन कर दिया है। तो अब हम इसमें ऐड कर देते हैं हमारे sabudana. पहुंचने से इनमें कुछ जो डस्ट वगैरह होती है वो निकल जाती है, क्योंकि हम इसको धो के नहीं बना रहे हैं, हम इसे पहुंच के ही बना रहे हैं। इसे थोड़ा सा ही रोस्ट करना है, कलर चेंज नहीं करना है, ताकि इसका मॉइस्चर उड़ जाए और ये आराम से पीसने में आ जाए। क्योंकि हम पीस के फिर इसकी डिश बनाएंगे। गैस को रखेंगे लो फ्लेम पे ताकि हमारे साबूदाने जले नहीं। sabudana हमारा रोस्ट भी हो गया है और थोड़ा फूल भी गया है। अब हम इसे एक बड़ी प्लेट में ट्रांसफर कर लेते हैं ताकि ये ठंडा हो जाए। sabudana को ट्रांसफर कर लेंगे कुछ इस तरह से और इन्हें ठंडा होने देंगे। sabudana ठंडा हो गया है। अब लेते हैं ग्राइंडर जार और sabudana को इसमें ऐड कर देते हैं। थोड़ा थोड़ा करके 2 बार में पीस लेंगे। sabudana को पीस लिया है, ये देखिए। अब इसे ट्रांसफर कर देते हैं। सारे sabudana को हमने पीस के बाउल में ट्रांसफर कर लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा कप सामा का आटा, जो इसे अच्छी तरह से बाइंडिंग देगा। यदि आपके पास sabudana का आटा, सामा का आटा हो तो ये डिश फटाफट बनके रेडी हो जाती है, तो आप वैसे भी बना सकते हो। अब इसके साथ हम इसमें ऐड करेंगे 3 चम्मच मूंगफली का पाउडर, जो कि हमने सेक के पहले से ही रखा हुआ है। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे 2 कटिंग की हुई हरी मिर्ची, 2 उबले हुए आलू, जिनको हमने उबाल के अच्छी तरह से मैश करके इसमें ऐड किया है।
आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर। आप यदि हरी मिर्ची नहीं खाते हो तो आप काली मिर्च का पाउडर ऐड कर सकते हो। आधा चम्मच जीरा, स्वाद अनुसार नमक, यानी ये व्रत वाला सेंधा नमक है। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे, हम लोग व्रत में अलग से मिर्ची पीस के रखते हैं, उसे ऐड करते हैं। हम आधी चम्मच लाल मिर्ची भी ऐड कर रहे हैं जो कि हमने घर में पीसी हुई है, और साथ में आधा कप दही, और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। sabudana है, इसको फूलने में टाइम लगेगा, इसलिए ये पानी भी खींचेगा। सारी चीजों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। पहले हम इसमें आधा कप पानी ऐड करेंगे। यदि आप लाल मिर्ची नहीं खाते हो तो आप लाल मिर्ची स्किप कर सकते हो। हम लोग खाते हैं और अलग से पिसवाते हैं, इसलिए हम लोग ऐड कर देते हैं और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। पानी सारा साथ में नहीं डालें, धीरे धीरे करके डालें। हमने थोड़ा थोड़ा करके इसमें 4 कप पानी ऐड कर दिया है, क्योंकि 2 कप sabudana था, साथ में भगर का आटा भी था, तो ये सारी चीजें पानी खींचती है, इसलिए हमने इसमें 4 कप पानी ऐड कर दिया है। यदि कम लगेगा तो थोड़ा और ऐड कर देंगे। अब हम इसमें ऐड करते हैं कटिंग किया हुआ हरा धनिया और इसे मिक्स कर देते हैं। और अब इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट के लिए छोड़ देंगे, ताकि sabudana को हमने भिगोया नहीं था, तो 10 मिनट रेस्ट के लिए छोड़ देंगे तो sabudana भी अच्छी तरह से भीग जाएगा। 10 मिनट हो गए हैं, चेक कर लेते हैं। हमारा बैटर भी फूल गया है। अब ये व्रत का खाना बनाने के लिए रेडी। अब हम चलते हैं गैस की ओर। ये लिए हमने एक कढ़ाई और गैस को ऑन कर दिया है। हम इसे घी में बनाएंगे, व्रत का खाना है इसलिए घी में बनाएंगे। आप घी या तेल, आपको जो अच्छा लगे, आप जो यूज करते हो व्रत में वो उसी से बना सकते हो। और जो हमने बैटर बनाया था उसे इसमें ऐड कर देते हैं। बहुत ज्यादा भी नहीं ऐड करेंगे, बहुत कम भी नहीं।
कुछ इस तरह से, और इसे ढक देंगे। गैस को रखेंगे लो टू मीडियम, ताकि ये आराम से चारों तरफ से अच्छी तरह से सिक जाए। जब ये एक साइड से सिक जाएगा फिर हम इसे पलट देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, साइड से सिक रहा है। sabudana है इसलिए इसको धीरे धीरे पकाएं और दोनों तरफ से अच्छी तरह से सेकें, नहीं तो sabudana कच्चा रह जाएगा और हमारी डिश अच्छी नहीं बनेगी। लेते हैं, चेक कर लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ऊपर से सिक गया है। इसके ऊपर भी थोड़ा थोड़ा घी स्प्रेड कर देंगे कुछ इस तरह से, ताकि जब हम पलटें तो हमें वापस घी ना ऐड करना पड़े। अभी थोड़ी देर है, वापस रख देते हैं, चेक करते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, साइड से लाल होने लगा है और ये ऊपर भी आ गया है। अब हम इसे कुछ इस तरह से पलट देंगे। कोई एक दो पहले पहले एक दो टूटेगा, फिर अपने आप ही सारे एकदम सही बनने लग जाएंगे। वापस ढक देंगे। ये बन गया है, इसे निकाल लेते हैं। ये देखिए कुछ इस तरह से इसे निकाल लेते हैं और दूसरा ऐड कर देते हैं। वापस वही प्रोसेस, ढक देंगे। इसके ऊपर भी घी लगा देंगे। चेक कर लेते हैं। ये देखिए, एक हमारा थोड़ा बिगड़ा था, ये दूसरा एकदम अच्छे से बनके रेडी हो गया है। दोनों साइड से अच्छी तरह से सेक लेंगे और सारे इसी तरह से बना लेंगे। फिर हम गरम गरम सर्व करेंगे। इन्हें बनाने में 3 से 4 मिनट लगते हैं, इसलिए इसे लो फ्लेम पे धीरे धीरे बनाएं ताकि अच्छी तरह से पक जाए। चेक कर लेती हूँ वापस।
ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा नाश्ता यानी कि व्रत का खाना बनके रेडी हो गया है। फ्रेंड्स, सारे इसी तरह से बना लेंगे ताकि एकदम टेस्टी से और हेल्दी से। थोड़ा ज़्यादा सेकना हो तो आप थोड़ा टाइम और सेक सकते हो। हम इसे निकाल लेते हैं और दूसरा ऐड कर देते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, बनाना एकदम अच्छा सा। फ्रेंड्स, ये हमारा sabudana का नाश्ता बनके रेडी। ये देखिए फ्रेंड्स, एकदम अच्छे से बनके रेडी हुए हैं। साथ में हमने रखी है sabudana की खीर और ये व्रत वाली चटनी, जिसका हमने वीडियो पहले दे रखा है, आप उसे देख लें। फ्रेंड्स, यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर दें ताकि हमारे जो भी नए वीडियो आए सबसे पहले आपको मिले। और हमारा ये खाना खा के व्रत वाला कमेंट जरूर करें कैसा बना है। फ्रेंड्स, हम आपको तोड़ के भी दिखाते हैं, एकदम सॉफ्ट सा नाश्ता बनकर रेडी हुआ है। ये देखिए।